जीवन की सच्चाई आपको पता है क्या है? जब आपको ये एहसास हो जाए कि आप किसी की जिन्दगी में सिवाए बोज के और कुछ नहीं है, तो आपको खामोसी से उसके जिन्दगी से निकल जाना चाहिए, क्योंकि प्रीम जुदाई बरदास्त कर लेती है, लेकिन बेजजती बिल्कुल भी नहीं, अनुभव कहता है कि महनत आदत बन जाए तो काम्यावी मंजल बन जाती है, सबसे ज़्यादे दुखी अपनों का पराया होना होता है, अपने आपको तयार करो, हर किसी के बाद को अपने उपर लेना बंद करो, छोटी सोच बाले खुद भी आगे नहीं बढ़ते हैं, और साथ बालों को भी आगे नहीं बढ़ने देती हैं, और मेरी दिल की हो, तो लोग सैकल पर भी खुसियां मनाती हैं, नहीं तो कारों से भी लोगों को रोता दिखाए, अक्सर लोगों को प्यार से नफरत उस वक्त हो जाती है, जब कोई बहुत ही जादे प्यार करके दोखा देता है, अगर कु इंदगी भी बन जाओ तो स्विकार नहीं करेंगे, कांच के जैसा होता है भरोसा, कितना भी संभालों आखरे में तूट जाता है, इंसान ये इंसान का रास्ता काटता है, बेलिया तो यूही बदनाम है, प्रेम हो या नफरत हिसाब सी करो, बेहिसाब करोगे तो तकलीफ ह होगी ही, कोई विश्वास दोड़े, तो दिल से उसका धन्यवात करो, क्योंकि वही लोग सिखाते हैं कि विश्वास सोच समझकर करो, कभी आंसू मत देना उनकी आखों में, जिनोंने खुद हार कर आपको जिदाया है, लोगों को संतुष्ट करते करते तुमारी पास्ता तुमारा नहीं है, वो मंजिल भी तुमारी नहीं, रिस्था रखना हो, तो अच्छी बाते करते रहा करो, और खत्म करना हो, तो सच्छा ही बता दो, कभी कभी नए लोग पुराने से वफ़दार मिल जाते हैं, आजकल के इनसान दिल से नहीं, जरूत से रिस्था बनाते हैं, लोगों ने कुछ दिया, तो सुनाया भी बहुत कुछ, है स्वर, एक तेरा ही दर है, जहां कभी ताना नहीं मिला, और सफलता में कुछ गलत नहीं है, लेकिन सफलता के लिए कोशिस ना करना जरूर गलत है, जिंदगी को समझना बहुत मुश्किल है, कोई सपन अपना गम सोच समझ कर बाटना चाहिए, दुनिया में हमदर्द कम और सिर्दर्द जादे मिलते हैं, अगर हालातों पर आपकी पकड़ मजबूत है, तो जहर उगलने वाला भी आपका कुछ उखार नहीं सकता, इंसान नीचे बैठा दौलत गीनता है, कल इतनी थी, आज इ की है आपकी, सवाल करने वाले तो बहुत मिलते हैं, लेकिन बिना सवाल किये ख्याल रखने वाले नसीब से मिलते हैं, जो आपके सब्दों का मुल्य नहीं समझता, उसके सामने मौन रहना ही बहतर है, जो दिल से उतर गए, फिर क्या फर्क पड़ता है, कि किधर है कोई, को से आपके जिंदगी और भी आसान हो जाएगी, और आपके मन में चल रहे सारे सवाल के उत्तर मिल जाएंगे, स्रीकिष्ण कहते हैं, लोग क्या कहेंगे, इस बारे में विचार करके ही कारिये करनी चाहिए, ये गीता का सबसे करांती कारी संदेश है, क्योंकि आज के मोटि माधव, ये सब मेरे चाचा, ताओ हैं, मेरे गुरू हैं, मैं इनको नहीं मार सकता, मैं युद्ध नहीं करूँगा, तो स्रीकिष्ण कहते हैं, हे पार्थ, मन की इस दुरवलता को अत्याग दो, नपुन सकता को प्राप्त मत हो, गांडी उठाओ और युद्ध करो, क्यों से आप खुद समझ सकते हैं कि लोग क्या कहेंगे, इस बात की परवाह करनी चाहिए, क्योंकि अगर किसी को लोगों के गलत कहने का वह नहीं होगा, तो वो गलत और अनैतिक काम करने से पहले सूचे गए नहीं, तो अगर एक दो लोग आपको कुछ उल्टा सीधा कहते हैं, तो उसकी मत सुनो, लेकिन अगर सभी लोग आपको गलत बोलते हैं, तो ये मत कहो कि लोगों का काम है कहना, अपने अंदर जांको, और देखो कि आप कहां पर गलती कर रहे हैं, स्रीकिष्ण दूसरी बात कहते हैं, इंसानियत के सिवाज दुनिया में कुछ भी नहीं रहता इंसान जब पैदा होता है, तब वो नंगा आता है, जब वो मरता है, तब उसको ऐसे ही जला दिया जाता है, उसके साथ में कुछ भी नहीं जाता है, जिंदगी में आपको जो कुछ भी यहां आने पर मिला है, वह आपके आने से पहले किसी और का था, और जब आप यहां से चले जाओगे तो किसी और का हो जाएगा जो पैसे आप के पास है जो नाम आज आप के पास है और जिस पोजिशन पर आप है उस पोजिशन पर आप से पहले यहाँ कोई और था आज भेले ही आप लेकिन कल कोई और आप से वो छेल लेगा दोस्तों यही सृष्टी का नियम है और यह भागवद गीता के सबसे बड़ी सीख है जो हर एक आदमी को समझना चाहिए तो अगर बदलाओ यही इस दुनिया का नियम है तो ऐसी कौन सा चीज है जो हमेशा रहती है तो कोई ऐसी चीज जरूर होगी जो हमारे मरने के बाद भी इस दुनिया में रहेगी वो चीज है इनसानियत सबसे पहले आप एक अच्छे इनसान बनिये हर एक मनुस्य उस परमात्मा का अंस है और हम सीधे तोर पर उस परमात्मा से जुड़े हुए हैं दोस्तों हमारी आत्मा कभी गलत नहीं हो सकती पर हम सरीर के सुखों के लिए गलत कर्मों को करने में लग जाते हैं और उनका नतीजा भी गलत होता है आज हमारे पास जो कुछ भी है, चाहे हमारा प्यार हो, कोई रिष्टा या फिर पैसा या नाम हो, वो सब हमसे एक ना एक दिन छेन जाएगा या दूर चला जाएगा, यह इस रिष्टी का नियम है, जो कल किसी और का था, आज आपका है, लेकिन जो आज आपका है, वो आने काले, दिनों के बाद किसी और का हो जाएगा, इसलिए किसी भी चीज का एहंकार ना करें, और हर एक व्यक्ति के साथ, आदर के साथ पेश आए, स्रिकुष्ण तीसरी बात कहते हैं, कि कर्म करो, फल के एक च्छा मत करो, मनुस्य कर्मों के बंधन से बंधा हुआ है, हम एक काम भावना के साथ अपना कर्म करते जाना चाहिए, फल की कोई भी एक्छा नहीं रखना चाहिए, जादेतर लोग जब कोई काम करते हैं, तो हमेशा इस भावना के साथ करते हैं, किस कारी को करने से मुझे भविस्थ में कुछ लाब मिलेगा की नहीं, लेकिन इना इच्छा के करम करने का एक फाइदा ये भी होता है कि आप काम पर ज्यादे ध्यान देपाते हैं। स्रीकृष्ण चौथी बात बताते हैं। लड़ाई से डरने वाले मिठ जाते हैं। जिंदगी एक उत्सब है, संगर्स नहीं। यदि आप अपनी जिंदगी को संगर्स समझते हैं, तो निश्चित ही हुआ संगर्स मैं होने वाली हैं। हलंकि जीवन के कुछ मोर्चों पर वैक्ति को लड़ने के लिए हमेशा तयार रहना चाहिए। जो वैक्ति लड़ना नहीं जानता, युद उसी पर थोपा जाएगा या उसको सबसे पहले मारा जाएगा। उसी के जीवन में संगर्स भी योग। महावारत के पांडवों को यह बात स्रीकृस ने अच्छे से सिखाई थी। पांडव अपने बंधों और भाईयों से लड़ना नहीं जाते थे। लेकिन स्रीकृस ने समझाया जब किसी मसले का हल सांती पुर्ण किसी भी तरीके से नहीं होता। तो फिर युद ही एक मात्र विकल्प पर जाता है। कायर लोग युद से पीछे अटते हैं। इसलिए अपनी चीज को हासिल करने के लिए कई वार युद्ध करना पड़ता है। और अपने अधिकारों के लिए कई वार लड़ना पड़ता है। स्रीकिष्ण पांच भी बात कहते हैं। काम, क्रोध और लोग नर्क के तीन दुआर है। जब मनुष्य अपने कर्मों के फल का एक्षा रखता है, तो उसके मन में काम के उत्पत्ती होती है। ये काम ही मनुष्य का सबसे बड़ा दुस्मन है, क्योंकि यह आग की तरह जलता रहता है। मनुष्य चाहे अपने कामनाओं के पुर्ती का कितना है परयास क्यों ना कर ले। परंतु वो कभी काम को संतुष्ट नहीं कर सकता। और जब कामनाओं के पुर्ती नहीं होती, तो क्रोध पैदा होता है। और क्रोध के आवेग में आकर मनुष से कई गलतियां करता है जो उसे और नीचे ढगेल देती है। काम के उत्पत्ति कई कारण लोग भी है क्योंकि मनुष से अगर उतने से संतोस कर ले जितना उसके पास है। अगर वो अपने एक्षाओं को कम कर दे तो अपने सत्रू काम पर विजय पा सकता है। इसलिए सबसे पहले तो जीवन में संतोस रखना चाहिए। सांसारिक सुखों के एक्षा को त्याग दो क्योंकि उनसे मिलने वाला सुख बहुती स्रेनिक होता है जो कभी व्यक्ति को त्रिप्त नहीं कर पाता। इंद्रियां और मन ही काम का जन्म स्थलें। इसलिए अगर काम रूपीज दुस्मन को हराना है तो अपने इंद्रियों को वस्मे करना सीखो और उन्हें भगवान में लगाओ। एक समय की बात है अफ्रिका महादूइप में हीरों की कई खानों की खोज हो चुकी थी जहां से बहुत आयत में हीरे प्राप्त हुए थी वहां के गाउं में रहने वाला किसान अक्सरों लोगों की कहानियों सुना करता था जिन्नोंने हीरों की खान खोज कर अच्छे पैसे अफ्रीका की लगवक सभी अस्थान चान मारने के बाद भी उससे हिरों का कुछ पता नहीं चला। समय गुजरने के साथ उसका मनोबल गिरने लगा। उसे अपना मीर बनने का सपना तोटता दिखाई देने लगा। वह इतना हतास हो गया कि उसके जीने की तमना हिस्समाप्त हो गी। और एक दिन उसने नदी में कूद कर अपनी जान दे दी। इस दौरान दूसरा किसान जिसने पहले किसान से उसका खेत खरीदा था। एक दिन उसी खेत के मध्य बहती छोटी नदी पर गया। उस नदी के प पत्था था। उसने सोचा ये सजावट के काम आएगा। और उसने इसे घर पर ही सजा लिया। कई दिनों तक वह पत्थर उसके घर पर सजा रहा। एक दिन उसके घर एक मित्र आया। जब उसने वह पत्थर देखा तो हैरान रह गया। उसने किसान से पूछा। मित्र खेत की नदी के किनारे मिला है वहाँ ऐसे और भी पत्थर हो सकते हैं दोनों खेत पहुची और वहाँ से कुछ पत्थर नमुनी के तौर पर चुल ली फिर उन्हें जांस के लिए भेज दिया गया जब रिपोर्ट आई तो किसान के मित्र की बात सच निकली वो पत्थर हेरे ही थे उसके खेत में हेरो का भंडार था वहाँ उस समय तक खोजी गई सबसे कीमती हेरे की खादान थी दोसरा किसान उस खादान की वज़े से माला माल हो गया पहला किसान दरदर भटका औरंत में जान दे थी जबकि हीरे की खान उसके अपने खेद में उसके कदमों तले थी दोस्तों इस कहाणी में हीरे पहले किसान के कदमों के तले थे लेकिन वो पहचान नहीं पाया और उसकी खोज में भटकता रहा ठीक वैसे ही हम भी सफलता प्राप्ती के लिए अच्छे अफसरों के तलास में रहते हैं हम उन्हों अफसरों को पैचान नहीं पाते हैं या पैचान कर भी महत्व नहीं देते हैं जो हमारे आसपास ही छुपे रहते हैं जीवन में सफल होना है तो आवज सकता है बुद्धिमानी और परक्से उन अफसरों को पहचानने की और धहरे से अनवर्थ कारी करने की